Kanpur dehat रूरा थाना क्षेत्र के अंतर्गत निजामतपुर ग्राम प्रधान शिव सिंह यादव उर्फ चंदू प्रधान के भूमाफिया भाई उमेश यादव एवं अन्य आहिरनी निवासी राहुल राजवत अपने ग्राम में भवन का निर्माण करा रहे थे। तकरीबन दो माह पूर्व राहुल के पिता ने उमेश यादव को घर पर मिट्टी डालने के लिए पच्चीस हजार का ठेका दिया था, लेकिन उमेश ने सिर्फ पांच टाली ही मिट्टी डाली और काम बंद कर दिया। घर के निर्माण में देरी होती देख राहुल के पिता ने थाने से परमिशन लेकर दूसरे ट्रैक्टर से मिट्टी भराई का कार्य करवाना शुरू कर दिया, लेकिन पैसा मांगने पर उमेश यादव दो माह से डाला वाला दिए जा रहा था। ज्यादा दबाव डालने पर उमेश यादव ने राहुल को कल दिनांक चौदह दिसंबर शाम छह बजे घर से पैसे ले जाने के लिए बोला। राहुल जब अपने फौजी भाई शमशेर सिंह के साथ कार से उसके घर पहुंचता है तो उसका प्रधान भाई शिव सिंह अपनी प्रधानी की धमकी देते हुए उनसे झगड़ा करने लगा एवं सभी भूमाफिया भाइयों को बुला के घेर लिया। राहुल वहां का माहौल समझकर वहां से जाने लगे, तभी उस पर हमला कर गाड़ी को पूरी तरह से ईंट पत्थर से क्षतिग्रस्त कर दिया। राहुल अपनी जान बचाकर गाड़ी लेकर भागा, तभी उसके फौजी भाई को काफी चोट आ गई। पीड़ित जब रूरा थाना अपनी गाड़ी के साथ कंप्लेन करने पहुंचता है तो उस पर उल्टा ही कार्रवाई करने की धमकी देते हैं और सुबह आने के लिए बोलते हैं, लेकिन दबंग प्रधान एवं उसके भूमाफिया भाइयों पर अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है।
हमने अभी दो महीने पहले आ, ये चंदू उर्फ शिव सिंह करके प्रधान है हमारे निजामतपुर के, उनके भाई उमेश यादव को मिट्टी डालने के लिए पच्चीस हज़ार रुपये दिए थे, जिसमें उस बंदे ने सिर्फ पाँच टाली मिट्टी डाली और दो महीने से हमको घुमाया जा रहा था। जब हम उसके पास बार बार फ़ोन करने लगे, उस पर फोर्स करने लगे, तो उस बंदे ने कल शाम छः बजे हमें घर से फ़ोन करके बोलता है कि आकर हमारे घर पे पैसे लेके जाओ। जब हम और मेरा फौजी भाई शेर सिंह जो वहाँ पर पहुँचे और साथ में मेरा साथी राजू वहाँ पहुँचे, तो इस हिसाब से वो लोग बात करने लगे, हम पे चढ़ने लगे। ऐसा लग रहा था कि अगर हम पैसे मांगने नहीं आए हैं, उनसे झगड़ा करने आए। लेकिन ये देखकर, वहाँ का माहौल देखकर हम लोग अपनी जान बचाकर भागने लगे। तभी देखो हमारी गाड़ी के ऊपर ऐसा अटैक किया, मतलब पूरी गाड़ी की धज्जियाँ उड़ा दी। हमारे फौजी भाई को पकड़ के रखा। जब हम अपनी गाड़ी और साथी के साथ, अपनी माँ के साथ रूरा थाना पहुँचा, तो वहाँ पर एस ओ ने उल्टा हम पर चढ़ाई करने शुरू कर दी। थोड़े सपोर्ट और थोड़ी टाइम के बाद उसने आश्वासन देते हुए हमसे कहा कि सुबह सारा मामला रफा दफा कर देंगे, जो भी है दोनों पार्टियों को बुलाएंगे। लेकिन हमारे दो घंटे तीन घंटे उस थाने में बैठने के बाद भी हमारी कोई सुनवाई नहीं हुई। वहाँ के थाना इंचार्ज ने बड़ी बदतमीजी से बात की। और मैं बेसिकली यहाँ नहीं रहता हूँ, मैं एक आर्टिस्ट हूँ, कलाकार हूँ। मेरा भाई फौजी है जो बॉर्डर पे खड़े होकर देश की सेवा करता है। उसके बाद हमारे साथ ये सब हो रहा है, तो क्या हमारे देश का कानून या उत्तर प्रदेश की सरकार इस तरह के कानून व्यवस्था को क्या बोलेगी? सस्पेंड करना, लोगों को बर्खास्त करना, इससे कोई हल नहीं है। हल है आम आदमी की समस्या का समाधान करना। वो भूमाफिया है, भूमाफियाओं पे छह महीने की नॉर्मली सजा है, लेकिन आज तक वो खुलेआम अपने प्रधानी भाई के दम पर, चुन्नू सिंह जिसको बोलते हैं, यहाँ का लोकल प्रधान है, उसकी दम पर दिन दहाड़े भूमाफिया का कारोबार कर रहा है, लेकिन आज तक पुलिस ने उसके ऊपर हाथ डालने की कोशिश नहीं की।
चंदू चंदू चंदू।
हाँ, चंदू, जो चंदू था, चंदू करके यहाँ पे एक प्रधान है, उसी का भाई है उमेश यादव, उसी का था। बस यही है सर। अभी हम आप लोगों से इतना ही चाहेंगे कि अगर अगर आप कानून व्यवस्था को मानते हैं, देखिए आप किस तरह से हालत की है, देखो कि ये पूरा, अगर हम लोग अंदर नहीं आ गए होते, आज आज जल्दी आ, अगर हम वहाँ से भाग के नहीं निकले होते, देखिए तो जैसी ये गाड़ी की हालत है, शायद हम लोगों की हालत हो गई होती। फौजी जी, क्या हुआ था कल जो आप शाम को निजामतपुर पहुंचे, जो घटना हुई आपके साथ वहां पर, आपके साथ क्या क्या हुआ?
मैं तो गाड़ी से उतर के उन लोगों से बात करने लगा।
हाँ,
बात करने के बाद उन लोगों ने गाली गलौज चालू की।
अच्छा,
जो हमारे साथ में जो भाई थे उन्होंने पैसे की मांग की, तो पैसे ना देने के कारण बोले मैं पैसे तो नहीं दूंगा, लेकिन गाली गलौज पहले करने लगे।
हम्म,
और हमारे मतलब जान परिचय के सब लोग थे, पूरा गांव हमारा जान परिचय का है, सब कोई मुझे जानता है, मैं उन लोगों को जानता हूँ अच्छे तरीके से, क्योंकि पहले से मेरे पापा भी और मतलब भी सबको सब कुछ वैसे ही है।
तो आपके साथ वहां पे क्या क्या किया उन लोगों ने? आपको पकड़ के रखा, दो तीन घंटे बिठा के रखा, जैसा कि हमें मालूम पड़ रहा है।
मतलब कि जब हाँ मेरे को मतलब कि वहाँ पे बिठा के रखा, और जो वहाँ पर जो चंदू प्रधान है उसने आकर मेरे को धमकी भी दी कि मैं मार दूंगा, ये कर दूंगा, और कट्टा निकाल के मेरे मतलब कि यहाँ पे माइंड में लगा दिया, सिर पे लगा दिया, मैं तेरे को अभी जान से मार दूंगा, नौकरी मैं तेरी ऐसी वैसी कर दूंगा।
हाँ, अच्छा, तो ये जो चोट के निशान हैं आपके, ये उस कल के ही हैं, और आपको और भी मारा कहीं,
हाँ कल के ही मारा था, मतलब कि थापड़ लात गुस्सा पर बहुत ज़्यादा किया।
और कट्टा रख के आपको जान से मारने की धमकी दी?
हाँ जान से मारने की मेरे को कोशिश की और बोले इसको नीम में बांध के रखो और जब तक कोई नहीं आता है तब तक मैं इसको छोड़ूंगा नहीं।
हाँ
और इसके बाद सौ नंबर भी आई वहाँ पे, सौ नंबर आई तो आने के बाद उन लोगों को भी घेर लिया गया वहाँ पे। एक्चुअली में मेरे को सौ नंबर जो वहाँ के जो सर थे उन्होंने मुझे गाड़ी में बिठा लिया।
हाँ, ओके।
गाड़ी में बिठाने के बाद वो लोग मुझे छोड़ने का कोई वही नहीं, चारा ही नहीं था कि मुझे छोड़ने के लिए बोल रहे थे। बोले मैं इसको नहीं छोड़ूंगा और मेरे साथ में जाएगा तो मेरे साथ में ही जाएगा ये, नहीं तो ऐसे मैं पुलिस वालों के अंडर में नहीं करूँगा। तब मैंने वो जो दीवान जी थे मैंने उनको बोला कि मैं जाऊँगा तो आपके साथ में जाऊँगा।
Indian prime news से ब्यूरो रिपोर्ट।